बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, welcome to Sarkari Job Guru। दोस्तों, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के जो अब इंटरव्यू हो रहे हैं, असिस्टेंट डायरेक्टर का हो गया है, बाकी sub inspector, traffic analyst, UDC, LDC और टेक्नीशियन और दूसरी पोस्ट के लिए इंटरव्यू अभी कंडक्ट होने जा रहे हैं। तो पिछली बार जो इंटरव्यू हुए थे और इस बार जो असिस्टेंट डायरेक्टर का इंटरव्यू हुआ है, इस सबको मिलाकर मैंने 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस निकाले हैं। ये 10 क्वेश्चंस ऐसे हैं जो हर बार हर इंटरव्यू में लाजमी पूछे जाते हैं और अगर आप इनके आंसर्स खुद से प्रिपेयर करके जाएंगे पहले से तो आप इंशाल्लाह इस टेस्ट को ज़रूर पास कर सकेंगे। इसमें वैसे कोई क्वेश्चन नहीं आते कि जनरल नॉलेज का कोई आपसे क्वेश्चन डायरेक्ट पूछ रहे हैं कि ये क्या है या इस मुल्क का वज़ीर आज़म कौन सा है, ये किसकी करेंसी है, इस तरह के क्वेश्चन नहीं होते। ये प्योरली आपकी पर्सनैलिटी को जज करने के लिए क्वेश्चंस होते हैं और ये तमाम क्वेश्चन जो हैं वो एक ही नौइयत के हैं और सब इंटरव्यू में यही पूछे जाते हैं। तो देखते हैं कि कौन से कौन से ये क्वेश्चंस हैं और इसके बाद आपने इंटरव्यू के लिए क्वेश्चंस के आंसर्स कैसे देने हैं, कैसे तैयार करने हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो चलते हैं, देखते हैं। तो जो पहला क्वेश्चन होता है वो वो बात करते हैं कि Introduce yourself, आप अपना इंटरव्यू इंट्रोडक्शन दें, वो आपने किस तरह से देना है। फिर है Tell us about your family background, इनको डिटेल में आगे डिस्कस करते हैं, पहले क्वेश्चंस देख लें। आप अपने फैमिली Background के बारे में हमें बताएं। फिर आगे आपकी डिग्री के बारे में पूछ लेते हैं, जैसे कुछ लोगों की डिग्री अगर Political science में है, उनकी बीए वगैरह हुई हुई है, या इंटरनेशनल रिलेशन में है, इंटरनेशनल लॉ में है, तो उनसे उस हिसाब से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये Political science की डिग्री वाले से सवाल पूछा गया। लास्ट टाइम का ये क्वेश्चन है कि UAE जो मुत्तहिदा अरब अमारात है उसने Israel को रिकॉग्नाइज़ कर दिया है, तो अब इसके बारे में आपका क्या ख़याल है और क्या Pakistan को Israel को रिकॉग्नाइज़ करना चाहिए या नहीं, यानी Pakistan को Israel को तस्लीम करना चाहिए या नहीं, तो उसके बारे में व्यूज़ देने थे। फिर है कि आप जब से आपने graduation की तब से आप क्या कर रहे हैं, कहाँ मसरूफ़ थे। फिर छठा क्वेश्चन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो ये है कि What is your favourite Pakistani heroine, ठीक है, तो वो कौन सी है, एक्ट्रेसेस या हीरोइन कौन सी है, उसका बताना है आपने, और ऑब्वियसली उसमें से भी सवालात पूछे जाते हैं। फिर आगे है कि What will be your first step if posted in hometown, ठीक है। फिर है What is your role, what is the role of intelligence agencies, intelligence agencies जो हैं उनका रोल क्या है, और What do you prefer, power or money, and what are your weaknesses, आपकी weaknesses क्या हैं, कमज़ोरियाँ क्या हैं। तो ये कुछ सवालात थे जिनके जो आंसर अगर आप पहले से तैयार करके जाएंगे और ऑन the spot आपको सोचना ना पड़े तो ये आपको काफ़ी हेल्पफुल हो सकते हैं और इसी में से आगे इंटरव्यू कंटिन्यू होता है। नेक्स्ट चलते हैं कि अब आपने ड्रेसिंग किस तरह से करनी है, ड्रेसिंग का ये बता दूं कि कुछ लोग ऐसे जो है ना वो कोई शलवार कमीज़ ऐसे ही पहन के चले जाते हैं, कोई पैंट शर्ट जो है ना पहन के चले जाते हैं, ऐसे नहीं होता। या तो आप टू पीस पहनेंगे जिसको फुल सूट भी कहते हैं और अच्छे से उसमें कलर की टाई और कॉम्बिनेशन जो है ना आपका अच्छा होना चाहिए, और या फिर आप अगर कमीज़ शलवार पहन रहे हैं तो उसके ऊपर बाकायदा वेस्ट कोट पहने और जो कि कलर उसका भी अच्छा साफ़ होना चाहिए, अच्छा होना चाहिए और सिंपल होना चाहिए। तो ये आपकी ड्रेस कोड इस तरह से होना चाहिए। फिर शूज़ अगर पहन रहे हैं तो वो फॉर्मल शूज़ आपने पहनने हैं, ठीक है। इसके अलावा ये नहीं है कि आप अगर सैंडल्स वगैरह या चप्पल पहन के जा रहे हैं या जो है ना पेशावरी सैंडल पहन के जा रहे हैं, नहीं, ये सारी प्रोहिबिटेड हैं। तो सिर्फ़ और सिर्फ भले आप फिर सूट पहने या आप कमीज़ शलवार पहने, आपने नीचे उसके शूज़ पहनने हैं। इंटरव्यू पैनल की अगर बात करें तो उसमें सात से नौ इंटरव्यूअर होते हैं जो सामने आपके बैठे होते हैं और आपका सारे इंटरव्यू करते हैं, बारी बारी उसमें से सवाल पूछते हैं। उनका एक जो है ना वो हेड होता है जिसको प्रेसिडेंट कह देते हैं उस पैनल का, बाकी जो है ना उसके असिस्टेंट होते हैं और जो प्रेसिडेंट होता है वो ज़ाहिर सी बात है मोस्ट सीनियर होता है। तो ये सात से नौ लोग होते हैं एडी के टेस्ट में जो है ना आठ नौ लोग होते हैं और जो सब इंस्पेक्टर वगैरह हैं इनके लिए सात बंदे कम से कम होते हैं। अब जब रूम में एंटर होना है आपने, बाहर से गए तब क्या करना है। सबसे पहले आप जाते हुए फॉर्मली एक जो है ना नॉक कर दें, हल्का सा उसके ऊपर दस्तक दे के, फिर इंतज़ार नहीं करें कोई आपको आवाज़ दे, बस हल्की सी दस्तक दे के अंदर आप एंटर हो जाएं और जाएं। जैसे आप अंदर एंटर हों तो हेलो या अस्सलाम वालेकुम कहें, इस इतनी आवाज़ में कि उनको सुनाई दे, ज़्यादा तेज़ आवाज़ भी ना हो, ज़्यादा मध्यम आवाज़ भी ना हो। फिर अपनी चेयर के पास जाके चेयर के पास राइट साइड पे हल्का सा वहाँ पर जो है ना खड़े हों और इतने टाइम में वो आपको कह दें कि ये बैठ जाएं, ठीक है। तो ये आपने थोड़ा सा इसका ख्याल रखना, ज़्यादा देर तक खड़े भी नहीं होना, ऐसे भी नहीं खड़े रहे वहाँ पर। तो चूँकि आप जब अस्सलाम वालेकुम कहेंगे तो वो सारे आपकी तरफ देखना लग जाएंगे या आपकी तरफ अटेंशन उनकी हो जाएगी, फिर आपको वो बैठने का कहेंगे। फिर आप जैसे वो कहें कि आप बैठ जाएं, फिर आप thanks कह के अपनी सीट को अच्छे से फुल्ली ऑक्यूपाई करके, ये नहीं हो आगे होके बैठ जाएं, फुल पीछे होके टेक लगा के सही से और अपनी बॉडी को इस तरह से स्ट्रेच करके, थोड़ा अकड़, ज़्यादा अकड़ के भी नहीं बैठना, लेकिन जो है ना प्रॉपर उसका बॉडी आपकी ऐसे मूव नहीं होनी हुई भी होनी चाहिए या फोल्ड हुई भी नहीं होनी चाहिए, कमर ऐसे आगे को झुके हुए नहीं, पीछे प्रॉपर उसको लेकर और फेस आपका बिल्कुल उनके सामने सीधा होना चाहिए और फेस पे हल्की सी जेंटल जो है ना वो स्माइल होनी चाहिए। ज़्यादा मुंह खुला हुआ स्माइल भी नहीं करनी, हंसना नहीं है, लेकिन हल्की सी जैसे स्वीट स्माइल जिसको कहते हैं वो होनी चाहिए।
फिर अब जो क्वेश्चंस वो पूछ रहे हैं उसका सही से जवाब कैसे देना है आपने, वो जो पहले दस क्वेश्चंस हैं या कोई और क्वेश्चन है उसका सही जवाब देने के लिए क्या ट्रिक है। उसका सही जवाब देने के लिए ट्रिक ये है कि आप अच्छे से पहले रिहर्सल करें, इंट्रोडक्शन, Introduce yourself, उसकी अच्छे से रिहर्सल करें। यानी my name is X Y Z, I belong to this town, village और city, I have graduated from this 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 institute. फिर उसके बाद after graduation I have gone through this job, private job और गवर्नमेंट जॉब और this training और this course, whatever you have done. तो उसके बारे में अच्छी से उसकी रिहर्सल करें ताकि आप एक फ़्लो में ये सारी चीज़ें बोल जाएं और एक स्वीट सा इंट्रोडक्शन आपका हो जाए। और इंट्रोडक्शन मैं आपको कहूँगा कि मिनिमम आपके थर्टी सेकेंड से ज़्यादा होना चाहिए, थर्टी सेकेंड से कम नहीं होना चाहिए। इंट्रोडक्शन जो है वो उसमें प्रॉपर आप चार पांच चीज़ें बता दें बड़ी बड़ी जो आपके बारे में हैं, ताकि उसमें से फिर वो कोई क्वेश्चन निकाले। यानी आप कोई ऐसी बात बताएं कि मैं जो है ना, मुझे फ्रीलांसिंग का बहुत ज़्यादा वो था और मैं वो फ्रीलांसिंग वगैरह कर रहा था, अगर कोई आपके पास जॉब नहीं है, ठीक है, या कुछ ऐसा काम को, कोई जिससे उनको वो आपसे कोई सवाल पूछ सकें, ठीक है, उसमें इंगेज हो जाएं। तो ये ये एक इंट्रोडक्शन। लेकिन अगर आप अपना नाम बताएंगे, अपना शहर बताएंगे, फादर का नाम बताएंगे, क्वालिफिकेशन बताएंगे, तो वो वहाँ पर रुक जाएंगे और वहाँ पर फिर कोई उसमें से सवाल नहीं पूछ सकते वो। तो आपको चाहिए कोई ऐसी बात रखें जिससे वो आपको इंगेज करें और आप उसका आसानी से जवाब दे सकें। फिर दूसरी ट्रिक क्या है, आप जो भी वो क्वेश्चन पूछ रहे हैं उसको अच्छे से सुनें, केयरफुली सुनें और कम्प्लीटली सुनें, जल्दी से उसका आंसर देने की कोशिश ना करें। सवाल ये क्या करते हैं, ये जनरली जो है ना डिस्कशन टाइप का इंटरव्यू होता है, वो एक बात करते हैं, पूरी वो बात करके फिर उसमें से सवाल पूछते हैं। अगर आपने बात सुनी नहीं, आप जल्दी से उसका रिस्पॉन्ड करने लग गए, तो वो गलत इंप्रेशन जाता है कि ये जो है ना इसको ये एक्टिव लिसनर नहीं है और जो है ना कम्प्लीटली बात को, इंस्ट्रक्शन को सुन नहीं सकता। तो ये कम्प्लीटली उसकी बात को सुने आराम से, जब वो चुप कर जाएं फिर उसका जवाब दें सोच के अच्छे से, और फिर बहुत ज़्यादा बोले नहीं, कोशिश ये करें कि टॉक लेस, और जो भी बात वो पूछें टू the point उसका आप आंसर दे के चुप कर जाएं। जब जितना ज़्यादा बोलेंगे उतनी ज़्यादा जो है ना वो आपके चांसेस हैं कि वो आप अपनी बात में पकड़े जाओगे, आपके मुंह से कोई ऐसी बात निकल जाएगी, वो क्रॉस क्वेश्चनिंग उसमें से शुरू हो जाएगी। कम बोलेंगे जितना उन्होंने पूछा तो आपके लिए बेहतर होगा। फिर prepare proper answers about your hobbies. अब जो आपके हॉबीज़ हैं, फेवरेट पर्सनैलिटी है, कैरेक्टर अगर कोई आपका फेवरेट है या कोई बुक है, तो उसकी अच्छे से प्रिपेयर करके जाएं, उसकी तैयारी करके जाएं कि ये मेरा, वहाँ पर नहीं सोचना कि मेरी हॉबीज़ क्या हैं या मेरी वीकनेसेस क्या हैं, अच्छा ये वीकनेस है और ये और ये, ऐसे नहीं। वहाँ पर प्रॉपर जो है ना फ्लुएंटली आपने जवाब देना है और विटी होना चाहिए आपको, जल्दी से जो है ना आप उसका आंसर दें।
और जो भी कैरेक्टर है या जो भी पर्सनैलिटी है उसके बारे में थोड़ा पढ़ के जाएं। पूछेंगे भाई क्यों ये पसंद है, इसने कौन सा ये काम किया, या या उसकी कौन सी डिस्टिंग्विश्ड उसकी अचीवमेंट है जिससे आपको जो है ना वो अच्छा लगता है। या कोई बुक अगर कह रहे हैं तो वो बुक आपको पढ़ी होनी चाहिए, किसने लिखी है, उसके राइटर के बारे में थोड़ा सा नॉलेज होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें तैयार करके जाएंगे तो वहाँ पर आपको परेशानी नहीं होगी, वरना तो आप सोचते रहेंगे मेरी फेवरेट बुक कौन सी है, फिर आप उसमें कोई तुक्का मारेंगे, आ, कोई भी आपने थोड़ी सी अगर देखी होगी या सुना होगा नाम तो वो उसमें से क्वेश्चन करेंगे, फिर आपको आएगा नहीं। तो ये ऐसी चीज़ें हैं जो आप पढ़ के जाएं और प्रॉपर इसके आंसर्स प्रिपेयर करके उसकी रिहर्सल करके जाएं। फिर है आगे के what if you not selected, अगर वो पूछ सकते हैं आपसे, ये भी क्वेश्चन है, अगर आप सिलेक्ट नहीं होते तो फिर क्या करोगे, फिर आपको आंसर उसका आपको आना चाहिए कि भाई मैं जो पहले काम कर रहा हूँ उसी को कंटिन्यू करूँगा और ज़्यादा इसके बारे में कोशिश करूँगा, दोबारा से अप्लाई करूँगा। तो ये कंसिस्टेंटली जो है ना वो नहीं करना चाहिए, कंसिस्टेंटली आपने इसका जवाब देना है और आपने प्रिपेयर करना है इसके बारे में भी। फिर recent issues को जो है ना आप स्टडी करके जाएं, यानी पाकिस्तान के जो नेबरिंग कंट्रीज़ हैं और जो मेन पार्टनर्स हैं उनके बारे में आपने पढ़ना है और रिसेंट जो भी इश्यूज़ चल रहे हैं अभी उसके बारे में पढ़ें। Afghanistan में जैसे तालिबान की गवर्नमेंट है, Iran में जो भी मसले मसाइल हैं, India के साथ जो हैं, और इसके अलावा China के साथ हमारे जो रिलेशंस हैं, और उसके अलावा अमेरिका के साथ जो भी मसले मसाइल अभी हमारे चल रहे हैं करंट अफेयर के, जो भी वो पढ़ने हैं आपने, वो लाजमी देखने हैं, उसके बारे में अपडेटेड इन्फॉर्मेशन आपको होनी चाहिए। फिर Taliban regime जैसे Afghanistan में आया है तो उसके बारे में पूछ सकते हैं कि भाई अभी ये क्या चल रहा है वहाँ पर, कैसे हो रहा है, कैसे वो टेक ओवर कर रहे हैं, ह्यूमन राइट्स का क्या सीन है वहाँ पर, तो ये सारा कुछ आपने इसके बारे में भी पढ़ना है। और उसके अलावा फिर तालिबान के वहाँ आने से और पाकिस्तान के ऊपर क्या असरात हैं, क्या यहाँ पर extremism वगैरह बढ़ेगा या कम होगा, जैसे भी है वो आपने अपना व्यू देना है, उसके बारे में पढ़ के जाएं। तो ये जो है ना मुकम्मल एक इंटरव्यू की मैंने आपको बताया, टिप्स जो थी वो मेरे सामने जितने भी हमने भी इंटरव्यू दिए, हमारा खुद का एक्सपीरियंस और उसके अलावा जो अभी असिस्टेंट डायरेक्टर के देकर आ रहे हैं उनका भी एक्सपीरियंस है, और उसके अलावा जो लास्ट टाइम इंटरव्यू हुए थे, तो ये सारी बातें जो है ना ये मैंने इस निचोड़ इस वीडियो में आपको बता दिया है। तो आप प्लीज़ इसकी अच्छे से तैयारी करें और अगर तो ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक करें और दूसरों तक शेयर करें। Thank you.